हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का rvedu tube में। तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए क्वेश्चन लेकर के आया हूँ। ये क्वेश्चन क्लास नाइन्थ की मैथ्स है, chapter number six lines and angles से लिया गया है। ये क्वेश्चन एक्सरसाइज 6.3 का क्वेश्चन नंबर फोर है। हम इस वीडियो में इस क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। आप बस वीडियो को ध्यान से देखिए, अंत तक देखिए। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों को भी शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपकी कोई क्वेरी है तो मुझे कमेंट बॉक्स में राइट कर सकते हैं। अगर आप चैप्टर सिक्स के और भी वीडियोस देखना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया हूँ, आप वहां से जाकर वीडियोज को देख सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं, देखते हैं इसके कैसे सॉल्व करना है। तो क्वेश्चन नंबर फोर है हमारे पास, in figure 6.42 if lines PQ and RS intersect at point T such that angle PRT is equal to 40 degree, angle RPT is equal to 95 degree and angle TSQ is equal to 75 degree. Find angle SQT. देखो यहाँ पर ये जो क्वेश्चन है उसमें हमें ये वाला एंगल फाइंड करना है, SQT, ये वाला एंगल क्या करना है, फाइंड करना है, ठीक है। लेकिन उस एंगल को फाइंड करने के लिए सबसे पहले हमें इसे और इस एंगल को फाइंड करना पड़ेगा, ठीक है। तो चलिए फिर सॉल्व करते हैं। Solution in triangle PRT we have, देखो PRT जो है इसमें हम एंगल सम प्रॉपर्टी लगाएंगे और फिर ये वाला एंगल फाइंड करेंगे, ठीक है। So angle RPT plus angle PRT plus angle PTR is equal to 180 degree, ठीक है। अब इसका रीजन क्या होगा? इसका रीजन होगा sum of angles of a triangle is 180 degree, ठीक है। तो ये हमारा हो जाएगा reason sum of angles of a triangle is equal to 180 degree. आपको यहां पर RPT की वैल्यू पता है, RPT 95, PRT भी पता है, PRT 40 डिग्री, तो इनको पुट कर देंगे। 95 degree plus 40 degree plus angle PTR is equal to 180 degree, ठीक है। इन दोनों को ऐड करेंगे तो 5 प्लस 0 5 और 9 प्लस 4 13, ये हो जाएगा 135 plus angle PTR is equal to 180 degree. अब देखो ये इधर पॉजिटिव साइन के साथ है, इसको उधर भेजेंगे तो नेगेटिव साइन हो जाएगा, तो यहां से हटा देते हैं और इधर राइट कर देते हैं माइनस वन हंड्रेड थर्टी फाइव डिग्री।
अब इसको माइनस करेंगे तो क्या मिलेगा, 10 माइनस 5 बिकम 5। इसने एक कैरी दिया था तो इसके पास 7 बच गया, 7 माइनस 3 4, 1 माइनस 1 0। तो angle P T R is equal to 45 degree आ गया, ठीक है। अब देखो यहाँ पर हमें एंगल पी टी आर जो है वो 45 डिग्री मिल गया, लेकिन अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये वाला एंगल इस वाले एंगल के इक्वल होगा। कोई बता सकता है क्यों होगा? जिसको पता है वो कमेंट बॉक्स में राइट करो। सो, आगे देखेंगे, also angle Q T S is equal to angle P T R, reason vertically opposite angle. क्या रीजन होगा? वर्टिकली अपोजिट एंगल, ठीक है, वर्टिकली अपोजिट एंगल। तो अभी आपने पी टी आर फाइंड किया 45 डिग्री, तो angle Q T S is equal to कितना हो जाएगा? 45 डिग्री, ठीक है। तो अब हम आगे चल करके इसको फाइंड करेंगे, ये हमें 45 डिग्री मिल गया है, ठीक है। तो आप चाहो तो इतना राइट डाउन कर लो या फिर वीडियो को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लो, फिर आगे सॉल्व करते हैं। In triangle QST we have angle TSQ plus angle SQT plus angle QTS is equal to 180 degree. अब देखो इसका रीजन क्या होगा, ये ऐसा क्यों होगा? Sum of angles of a triangle is 180 degree, यानी कि ट्रायंगल की एक प्रॉपर्टी होती है कि उसके तीनों एंगल का सम कितना होगा, 180 डिग्री होगा, 180 डिग्री होगा। तो यहाँ पर हमें देखो TSQ की वैल्यू पता है, TSQ है हमारे पास 75 डिग्री। अभी हमने SQT की वैल्यू फाइंड करना है तो इसको ऐसे लिख देंगे angle SQT plus QTS की वैल्यू हमने फाइंड किया है 45 degree is equal to 180 degree. अब देखो इसको और इसको ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा हमारे पास, angle S Q T plus 5 plus 5 कितना हो जाएगा 10, 1 carry, 4 plus 7 11 1 12, 120 degree is equal to 180 degree. तो इधर हो जाएगा एंगल एस क्यू टी, ये प्लस में है उधर भेजेंगे तो माइनस हो जाएगा, 180 माइनस 120, तो हमारा आंसर आ जाएगा angle S Q T is equal to 60 degree. तो यही हमारा आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। ये वाला एंगल हमारे पास आ गया 60 डिग्री, यही हमें फाइंड करना था। तो आप चाहो तो इसे राइट डाउन कर लो या फिर वीडियो को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लो।
तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में बताएं कि वीडियो आपको कैसा लगा। वीडियो अगर जरा भी पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। अगर इस चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें। हम मिलेंगे अगले वीडियो में अगले क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए थैंक यू क्लास।